तो फ्रेंड्स, काफ़ी दिन से मुझे रिक्वेस्ट थी और मुझे बोला जा रहा था मेरे सब्सक्राइबर के थ्रू कि इस टॉपिक पर बात करो, इस टॉपिक पर बात करो, क्योंकि टॉपिक थोड़ा सा ऐसा था कि ये जो बार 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 जो ये बात आ रही है ना कि Restaurant में जो है सही जो है इनका बर्ताव सही नहीं है, प्लस इनका जो है क्वांटिटी नहीं है, क्वालिटी नहीं है और एक एक तरीके की ना अजीब सी स्मेल है। आइए उसी टॉपिक पर बात करते हैं, लोगों के क्या रिव्यूज़ हैं जो गूगल पर डाले हुए हैं। ये मेरे नहीं है और नहीं मैं जेलस हूँ। तो भाई लोग जो कहते हैं ना जेलस है जेलस है, तो आज की डेट में क्या Chalu Appi से उनके आने वाला कस्टमर भी जेलस है क्या? Hi friends, welcome back to my channel. Channel में न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे कि हमारे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको पहले ही मिल जाए। तो देखिए भाई, मैं कुछ कुछ जो है स्क्रीनशॉट लगाऊंगी, तो प्लीज़ आप स्क्रीन पर अपने आप ही देख लीजिएगा, क्योंकि मैं उसको रीड करूंगी तो ज़्यादा टाइम लग जाएगा, क्योंकि मुझे अभी एक छोटा सा ही पॉडकास्ट बनाना था, क्योंकि मेरे पास बहुत सारे कुछ काम हैं अर्जेंट जो मुझे करने हैं, तो, तो, तो इसलिए वजह से मेरे पास थोड़ा सा टाइम की शॉर्टेज थी। तो मैंने सोचा, मैंने कहा चलो आज का ये पॉडकास्ट जो है एक बहुत ही रिक्वेस्टेड है, उसके बाते, बारे में बात की जाए। तो देखो भाई, इनके यहाँ पे जो भी लोग जा रहे हैं ना वो जेन्युइन रिव्यूज़ दे रहे हैं, लेकिन जो इनके चमचे लोग जा रहे हैं वो एक अलग टाइप का रिव्यू दे रहे हैं। अब भाई चमचे हैं तो तुम उनसे क्या ही उम्मीद कर सकते हो। बहुत सारे लोग इस उम्मीद में जा रहे हैं कि वहाँ पे हमें चालू मिलेगी या वहाँ पे हमें Funny मिलेगा, हम फ़ोटो खिंचवा लेंगे, उनको हम थोड़ी सी क्लिपिंग में ले लेंगे। और ज़्यादातर जो जा रहे हैं ना वो जो स्मॉल जो रहते हैं ना यूट्यूबर्स, वो जा रहे हैं, जिससे कि उनको लग रहा है कि फ़ायदा हो जाएगा। इसके चलते लोग जो है आज भी वहाँ पर इसीलिए जा रहे हैं कि जिससे कि वहाँ पर मिल जाए, और सैकड़ों वीडियो डली हुई हैं। तो वो जो सो कॉल्ड एक Chalu Appi का एक अलग टाइप का जो ईगो था ना कि मैं किसी के वीडियो में फीचर नहीं होंगी, मैं किसी को क्यों फुटेज दूँ, जैसे कि अपनी ननद के साथ किया, अपने देवर के साथ भी इन्होंने यही किया। तो भाई अब Chalu Appi जो है ना खुद सामने से दे रही है, क्यों? क्योंकि उनका कस्टमर है और कस्टमर तो भगवान का रूप होता है, तो वो तो इन लोगों को मानना पड़ेगा। भाई अब एक Restaurant के ओनर हैं ये, तो इनके यहाँ जो भी कस्टमर आएगा उनसे इनकी कमाई होगी, और कमाई होगी तो भाई उनके जो भी ख्वाहिशें होंगी वो भी पूरी करनी पड़ेंगी। तो वो तो हो गई इनके चमचे वालों की बात। या यूँ कह लो जो न्यूट्रल लोग हैं या फिर पहली बार लोग हैं या फिर फॉलो करते हैं या नहीं करते हैं, जस्ट because उनको अपना चैनल चलाना है या फिर इनको जो है इनकी क्लिपिंग लेकर उनको एक अलग लेवल देना है या सब्सक्राइबर गेन करने हैं, इसलिए लोग वहाँ पर ज़्यादा जाते हैं। उनमें से कई सारे तो ऐसे हैं भाई, मैं क्या बताऊँ, ऐसे हैं कि वो उन्होंने लिटरली एक बार उनकी वो वहाँ पे चले गए और उनकी वीडियो वो जो है चल पड़ी है, उससे उनको कुछ सब्सक्राइबर भी गेन हो गए हैं, व्यूज़ भी आ गए हैं। अब वो अपना व्लॉगिंग तो छोड़ दिया है, वो हर चीज़ में हर थंबनेल पे चालू का फ़ोटो लगा कर बैठे हैं, हर थंबनेल में चालू का नाम लेना है। लिटरली उसने एक हैम्पर बनाने के नाम पर उसने तीन चार व्लॉग खींच डाले, मैं उनके लिए हैम्पर बना रहा हूँ, मैं चालू के लिए हैम्पर बना रहा हूँ, मैं Funny के लिए हैम्पर बना रहा हूँ। तो मतलब इस तरह से उन्होंने कई सारे व्लॉग खींच लिए। अगर आप देखेंगे ना कि जिसमें कुछ भी नहीं किया तो उसके व्यूज़ देख लो, और जिसमें चालू का नाम दे रहे हैं उनके व्यूज़ मिल रहे हैं। तो भाई ऐसे अपनी गाड़ी को कब तक धक्का दोगे, अपने बल पर कुछ करो ना। और हाँ, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं, वक्त आएगा फिर भी कुछ और और चीज़ें भी शेयर करूँगी आपके साथ, कुछ और चीज़ें भी शेयर करनी थी, लेकिन वो वक्त आएगा तब शेयर करूँगी। अभी ये पॉडकास्ट जो बन रहा है ये बन रहा है Restaurant के रिव्यूज़ के ऊपर। तो आपने अभिषेक की वीडियो तो देख ही ली थी जो हमने पॉडकास्ट बनाया था, उन्होंने भी एक जेन्युइन तरीके से वहाँ पे रिव्यू दिए थे। ये सोचकर नहीं दिए थे कि भाई ये Chalu Appi का है या मतलब हमारे जो सो कॉल्ड जनाब हैं, जनाब की बहन का Restaurant है, ये सोचकर नहीं। उनको नमक तेज़ लगा तो लगा, उन्होंने बोला। उनको बिरयानी पसंद नहीं आई, बॉइल्ड राइस जैसा लगा तो लगा, उन्होंने बोला। उन्होंने इस चीज़ के लिए भी बोला मुझे ये वाली बिरयानी, मुझे दूसरी वाली बिरयानी पसंद है और इसमें प्लस नमक भी ज़्यादा था। और ऐसे कई सारे लोग हैं जिन्होंने इस तरह के जो वहाँ पे जो ना ही इनके फैंस हैं, ना ही कोई पॉडकास्टर है, ना ही कोई रिएक्शन चैनल वाले हैं, जिन्होंने जेन्युइन रिव्यूज़ दिए हुए हैं गूगल पर। उनकी कुछ कुछ पिक्चर्स जो है मैं आपके साथ शेयर करूँगी, तो प्लीज़ स्क्रीन की तरफ भी ध्यान देते रहिएगा। एक के बाद एक के बाद एक मैं करके सारे स्क्रीनशॉट लगा दूंगी यहाँ पर। तो मोस्टली लोगों ने बहुत सारी चीज़ों को हाईलाइट किया है, जैसे कि कई सारों ने तो वहाँ पे ये भी शिकायत की है कि वहाँ पे उन्होंने रेड स्टेन देखे हैं। प्लस इनका जो वो एक वॉशिंग एरिया है ना, अब ये मतलब ये कह लीजिए वॉश बेसिन वाला जो एरिया है वो हमेशा गीला और कीचड़ से भरा रहता है, मतलब उसमें पानी की किचकिच रहती है और वो हमेशा ही गीला रहता है, जो कि बहुत ज़्यादा अजीब लगता है। एक अलग टाइप की ओडोर, एक अलग टाइप की बदबू आती रहती है, ना जाने क्यों, मतलब वो बहुत ही अजीब है। एक वेजिटेरियन ने ये कहा है कि अगर आप वेजिटेरियन हैं तो वहाँ पर आप बिल्कुल भी ना जाएं, क्योंकि मैं रेकमेंड नहीं करूँगा, क्योंकि उन्हीं बर्तनों में खाना बनता है, उन्हीं बर्तनों में सर्व होता है। जो प्योर वेजिटेरियन है उनके लिए मैं रेकमेंड नहीं करूँगा। बहुत सारे लोगों ने एक स्टार दिया है और लोगों ने ये भी कहा है कि खाना अच्छा नहीं है जो हमने अब तक ट्राई किया है। चिकन बिरयानी, मतलब उन्होंने लिटरली बहुत ही गंदे तरीके से उसको बोला। स्क्रीनशॉट लगा रही हूँ तो प्लीज़ देखते साथ में रहिएगा। I hate this place, उन्होंने यहाँ तक भी कहा। और ये भी कहा हाइजीन वहाँ पर नहीं है, खाने में टेस्ट नहीं है और अजीब तरीके की वहाँ पर स्मेल आती रहती है। तो किसी ने तीन स्टार दिए हैं पाँच में से और उन्होंने कहा it's a newly open halal Restaurant, food was decent, not extraordinary, a bit of over price for the quality and quantity. आधे से ज़्यादा आइटम तो अवेलेबल ही नहीं थे भाई उनके मेन्यू में। Seating was comfortable and service was good. तो जो ये जो Restaurant है ना, मैंने स्क्रीनशॉट लगाया, जरा स्क्रीन की तरफ देखिए इस वाले को, क्योंकि ये इन्होंने ऐसे इस तरह से कमेंट किया है तो उनको द ओनर यानी कि खुशामदीद Restaurant के जो ओनर हैं उन्होंने उनको रिप्लाई भी किया है। लेकिन जिन लोगों ने वहाँ पे कमियाँ बताई है या उनको सजेशन दिए हैं उसमें उन्होंने कोई रिप्लाई नहीं किया। तो आप रिप्लाई देख सकते हैं स्क्रीनशॉट में। अगला कमेंट भी यही है कि ये प्लेस जो है वो गुड नहीं है, हाइजीन नहीं है, हमेशा ही एक अजीब सी स्मेल आती रहती है, एम्बियंस को और बना सकते थे, Food is really pathetic, will never visit that restaurant again. वो जाना ही नहीं चाहते। Price very high compare to taste, quality and quantity. वो जाना ही नहीं चाहते कि मैं दोबारा वहाँ पे नहीं जाना चाहूँगा। तो क्या ये सारे के सारे उनको दिखाई नहीं देते? कभी इनके बारे में उन्होंने जिक्र किया है अपने उसके बारे में? हमेशा ये बताते माशाल्लाह बहुत अच्छा चल रहा है, माशाल्लाह बहुत अच्छा चल रहा है। कितना अच्छा चल रहा है वो तो इस चीज़ से दिखाई देता है कि Restaurant छोड़ छोड़ के Funny जब बाहर ही घूमता रहता है। अगर अच्छा चल रहा होता और इतनी पब्लिक आ रही होती, जो पब्लिक Funny की वजह से ज़्यादा वहाँ पर जाती है कि उनके साथ फ़ोटो खींचेगी, क्योंकि वही पब्लिक है जो उनके साथ फ़ोटो खिंचवाना चाहती है, उनसे मिलना चाहती है। और भाई मिलने के लिए ही वहाँ पर जा रहे हो और वहाँ पर नहीं मिलेंगे तो लोग हताश होकर आए। बहुत सारे लोगों की ऐसी वीडियोस देखी हैं जिन्होंने ये कहा है कि हम तो वहाँ से हताश होकर आए हैं और एक बार गए थे वो मिले नहीं, अब हम एक बार और से जाएंगे। तो किसी ने तो बस इतना ही लिखा, it's bad specially the hygiene. Hygiene के बारे में तो हर कोई बात कर रहा है। ऐसे क्या हाइजीन के में उन्होंने ऐसा क्या हुआ है, ऐसी कौन सी बदबू आती है वहाँ पे? ऐसे वो उन्होंने कहा ना जो उनका वॉश बेसिन वाला एरिया वो हमेशा ही गीला किच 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 वाला रहता है। तो लोगों को लग रहा है कि वो वहाँ पे इतना हाइजीन मेंटेन नहीं कर रहे जितना करना चाहिए। तो ये लोग उस पर वर्क क्यों नहीं कर रहे भाई? अगला कमेंट भी देखो, ये भी हाइजीन के लिए ही कह रहे हैं, the place is not at all hygiene. Bar bar hygiene शब्द आ क्यों रहा है? वो भी यही कह रहे हैं कि हवा में एक अलग ही तरह की बदबू है। अच्छा भाई, ये चीज़ का सबूत तौर के तौर पर तो चालू ने खुद जब जिसमें अपनी अम्मी को लेकर गई है वहाँ पर, और जब वो बता रही है तो वो कुछ पता नहीं क्या जला रहे थे, बकूल जला रहे थे, क्या जला रहे थे, कितना धुआंधार कर दिया था। क्या मतलब इनको खुद को भी इतनी स्मेल आती है क्या, कि चालू को भी स्मेल आ रही थी क्या? और इतना धुआंधार ऐसे कर रखा था कि भाई पता नहीं क्या मरगज़ है, क्या चीज़ है वो जो इतना धुआंधार, जैसे कहते थे ना उसमें मुझे शब्द नहीं मिल रहा वो क्या बोलते हैं, जैसे हमने अक्सर कई बार हमने देखा ना, जैसे पीर वगैरह पे जाते हैं तो वहाँ पे वो इतना धुआंधार सब कुछ करके जला के उसमें रखते हैं। इतना बड़ा था वो जिसमें इन्होंने जो भी कुछ अगरदान था या जो भी बकूल था, जो वट जो भी कुछ जला रहे थे धुआंधार करके। देखो जरा एक स्क्रीनशॉट लगा, जरा स्क्रीन की तरफ देखिए, और भी स्क्रीनशॉट लगा रही हूँ, प्लीज़ आप खुद से रीड करते रहिएगा लोगों के क्या क्या रिव्यूज़ हैं। लोगों ने पाँच में से एक स्टार दिए और किस किस चीज़ों के लिए उन्होंने ना जाने किस किस चीज़ों के लिए वहाँ पे मेंशन किया हुआ है। अलग अलग नाम है, अलग अलग लोग हैं, लेकिन एक ही बात हर लोग लिख रहे हैं कि अलग ही टाइप का एक बैड ओडोर है वहाँ पे, अलग टाइप की एक बदबू आ रही है, अलग ही टाइप का अनहाइजीन है, गीला है, गंदा है और सर्विंग भी अच्छी नहीं है और क्वांटिटी और क्वालिटी दोनों ही लेस है, कच्चा पक्का खाना है। कईयों ने तो यहाँ तक भी किया है कि चिकन जो है वो कच्चा ही सर्व कर देते हैं। तो भाई जिस पब्लिक के लिए आपने ये Restaurant खोला है और वो पब्लिक आपको जा रही है और बता रही है और आपको नई नई सीख दे रही है, नई नई चीज़ें बता रही है, तो उन चीज़ों को वैसे तो बड़े हर उसमें Restaurant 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 का गाना गाती रहती हो। क्या आप एक बार भी उसमें बताया कि इस तरह के लोगों के अगर रिव्यूज़ आ रहे हैं गूगल पे, गूगल पे तो हर कोई पढ़ सकता है, आप भी पढ़ रहे होंगे डेफिनेटली, कुछ कमेंट डिलीट भी कर रहे होंगे डेफिनेटली जब रिप्लाई कर रहे हो तो वहाँ पे, तो बाकी लोगों को भी देख रहा है, दिख रहा है। तो आपको नहीं समझ में आ रहा कि नए लोग रिव्यू देखकर जाते हैं, अगर रिव्यू इतने ख़राब होंगे तो हम उन पर वर्क करें और बताएं, वहाँ पे रिप्लाई करें और उसको इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करें। आपके पास तो एक प्लेटफॉर्म भी है, उस प्लेटफॉर्म पर आकर आप बोल भी सकते हो कि हाँ हम उस पर वर्क कर रहे हैं, आपकी जो जेन्युइन सलाहें हैं उनको हम मान रहे हैं, उन चीज़ों को जो भी कमियाँ आपने बताई उन पर वर्क कर रहे हैं। तो एटलीस्ट कम से कम आपको ये हो जाएगा कि जो लोग ये सोच रहे हैं कि एक बार जाकर हम दोबारा ना जाएँ तो वो वापस से अपना मन बनाएँ। क्या आपको बस एक कस्टमर एक ही दफ़ा चाहिए था क्या, जो इन सारी चीज़ों को ना मेंशन कर रहे हो ना सुधार कर रहे हो? ये इन्होंने हालत बना रखी है। तो इस बात को तो पहले ही सुनने में आया था कि जितनी ये खुद अनहाइजीनिक है ना, ये अनहाइजीनिक तरीके से ही ये Restaurant को चलाने वाले हैं और वही बात सामने निकल कर आ भी रही है। आपका क्या कहना है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिएगा और अपनी ओपिनियन प्लीज़ मेरे साथ जरूर शेयर कीजिएगा, मुझे अच्छा लगता है आपके कमेंट पढ़कर। चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।